Friends, good morning. Stations and places में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब के चैनल में। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए दोहरीघाट रेलवे स्टेशन से वीडियो लेकर आए हैं। दोहरीघाट रेलवे स्टेशन से इस वीडियो को दीक्षित साहब ने बनाकर भेजा है। दीक्षित साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच. आप जहां कहीं भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें। यह है दोहरीघाट रेलवे स्टेशन, जहां पर काम पूरा किया जा चुका है। अपडेट तो नहीं कहेंगे क्योंकि काम पहले से ही पूरा है, रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का भी, साथ में गेज कन्वर्जन का भी और स्टेशन का भी। कुछ यात्री सुविधाएं यहाँ पर मुकम्मल की जानी हैं, जो आने वाले समय में जब ट्रेन का संचालन शुरू हो जाएगा तो वो भी बढ़ा दी जाएंगी। खैर, आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी लेकर आया हूँ कि जल्द दोहरीघाट से इंदारा के बीच में रेल सेवा शुरू होने के आसार हैं। इस पर मुहर भी लग चुकी है, लेकिन उस ट्रेन का संचालन कब शुरू होगा अभी ये कहना जल्दबाजी होगा। कौन सी ट्रेन होगी ये पहले मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। प्रयागराज से मऊ के बीच में चलने वाली मेमू ट्रेन है, उसका विस्तार दोहरीघाट तक किया गया है। तारीख की अभी घोषणा नहीं हुई है और उम्मीद यही की जा रही कि शायद इसी महीने या अगले महीने उस ट्रेन का उद्घाटन किया जा सकता है विस्तार के द्वारा। ऐसा इस वजह से भी क्योंकि लोकसभा चुनाव आ रहे हैं और सरकार भी नहीं चाहेगी कि हम लोगों की नाराज़गी झेलें। कई सालों से ये ट्रैक बंद है, तीन चार साल के करीब में हो गए, और सीआरएस भी काफ़ी समय पहले ही करा लिया गया था। मात्र दो ट्रैक हैं यहाँ पर, देख सकते हैं ये देखिए, जिससे कि किसी भी ट्रेन का जो लोको है वो रिवर्स किया जा सके। सबसे खास बात यह है कि दोहरी से सॉरी दोहरी घाट से इंदारा के बीच में कहीं भी क्रॉस नहीं होगा, क्योंकि मात्र एकमात्र स्टेशन ये है। बाकी इंदारा के बारे में तो आप लोगों को मालूम ही है। घोसी, कोपा, मुरादपुर हॉल्ट जितने भी हैं ये सब हॉल्ट ही हैं। इसके अलावा दोहरीघाट सहजनवा नई रेल लाइन भी बनाई जानी है और जब उस पर कभी काम शुरू होगा तो उसका भी अपडेट देने की पूरी कोशिश करेंगे। देख सकते हैं ट्रैक पूरी तरह से तैयार, ये इंदारा की दिशा हो गई। पूरा जो बैलास्ट है वो ट्रैक के ऊपर भरा हुआ है। दो ट्रैक हैं यहाँ पर, और चूँकि मेमो ट्रेन है और उसका विस्तार किया गया है तो लोको रिवर्स करने की आवश्यकता नहीं, केवल ड्राइवर को अपनी पोजीशन बदलनी होगी, आगे से पीछे, पीछे से आगे। तो थोड़ा सा समय आप लोगों को बता देता हूँ। साढ़े पाँच बजे के करीब में सुबह प्रयागराज से ट्रेन चलेगी। मऊ जंक्शन रेलवे स्टेशन पर सवा ग्यारह बजे पहुँचेगी। दस मिनट ठहराव के बाद ये ट्रेन दोहरीघाट की दिशा में रवाना हो जाएगी और सवा एक बजे के करीब में पहुंच जाएगी। दोहरीघाट से इंदारा पैंतीस किलोमीटर की दूरी है। मऊ से अगर कहें तो चालीस इकतालीस किलोमीटर की दूरी हो जाएगी और इस चालीस इकतालीस किलोमीटर की दूरी को तय करने के लिए एक से सवा घंटा काफ़ी है। और इसी वजह से ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर जब ट्रेन चलेगी तो आसानी से पौने एक बजे के करीब में वो ट्रेन दोहरीघाट रेलवे स्टेशन पर पहुंच जाएगी। तो ये रही उसकी समय का सारणी और इसी वजह से रखा गया है। अगर कभी लेट भी हो जाती है तो सवा एक बजे के बाद बीस मिनट का यहाँ पर दोहरी घाट में ठहराव दिया गया है। फिर बीस मिनट के बाद एक पैंतीस पर यहाँ से चल देगी और मऊ जंक्शन रेलवे स्टेशन पर सवा तीन बजे के करीब में पहुंच जाएगी। इंदारा जंक्शन और मऊ जंक्शन पर दोनों ही दिशाओं में ठहराव दस दस मिनट का दिया गया है। एक और नई खबर आप लोगों को दे देता हूँ, वाराणसी से कन्याकुमारी के बीच में एक नई ट्रेन का संचालन शुरू किया जाएगा। बहुत जल्द तारीख की घोषणा कर दी जाएगी, जैसे ही तारीख की घोषणा पता चलेगी और सवा तीन बजे मऊ जंक्शन रेलवे स्टेशन पर पहुंच जाएगी। दोनों ही दिशाओं में ठहराव मऊ जंक्शन पर और इंदारा जंक्शन पर 10 मिनट के करीब में दिया गया है। एक और नई खबर आप लोगों को बता देता हूँ, वाराणसी से कन्याकुमारी के बीच में एक नई ट्रेन का संचालन शुरू होगा। रेलवे बोर्ड ने प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। ट्रेन का संचालन कब शुरू होगा इसकी जानकारी जल्द दी जाएगी। ट्रेन का नाम काशी तमिल संगम एक्सप्रेस रखा जाएगा। खैर, इससे संबंधित आने वाले समय में जो भी हमको खबर मिलेगी ट्रेन के संचालन को लेकर, उसकी जानकारी आप लोगों को वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। फिलहाल समय सारणी आप देख सकते हैं और ठहराव देख सकते हैं कि कहां-कहां होकर ये ट्रेन जाएगी और कितने बजे पहुंचेगी। तो फ्रेंड्स, ये था एक छोटी सी जानकारी का वीडियो दोहरीघाट से और कुछ अन्य जानकारियाँ। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।